नमस्कार दोस्तों, welcome back to flyair यानी कि flyairAcademy। आज मैं लेकर आया हूं tenth, twelfth, graduation, ITI, diploma, MBA, BE और इस तरह की बहुत सारी वैकेंसीज का अपडेट, इस तरह की बहुत सारी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया और क्वालिफिकेशन के बेसिस पे जो वैकेंसीज हैं, जैसा कि आप अभी देख पा रहे हैं, वो की है AI Airport सर्विसेज में। यहां पर बात करें अगर पोजीशन की दोस्तों, पोजीशन जो है पहला आता है जूनियर ऑफिसर कस्टमर सर्विसेज, दूसरा आता है customer service executive, utility agent cum ramp driver, handyman और हैंडी वुमेन। दोस्तों ये जो तीन वैकेंसीज हैं ना, यहां से स्टार्ट कर रहे हैं utility agent cum ramp driver, handyman और हैंडी वुमेन। दोस्तों ये बहुत अच्छी वैकेंसीज हैं। टेंथ के बेसिस पे आपको यहाँ पर अपॉर्चुनिटी मिल जाती है, जॉब मिल जाती है। ये जो वैकेंसी है दोस्तों, इसके लिए मेल फीमेल दोनों एलिजिबल हैं, फ्रेशर एक्सपीरियंस्ड दोनों एलिजिबल हैं। इंडिया में किसी भी कोने से अगर आप एलिजिबल हैं तो आप इस वैकेंसी के लिए एलिजिबल हैं। दोस्तों यहाँ पर जो पहली वैकेंसी दिख रही है, जैसा मैंने बताया, ये है जूनियर ऑफिसर कस्टमर सर्विसेज की। बात करें यहाँ पर हम इसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया यानी कि योग्यता के बारे में, तो दोस्तों आप होने चाहिए ग्रेजुएट, आप होने चाहिए ग्रेजुएट 10+2+3 के पैटर्न में और आपके पास 9 इयर्स का एक्सपीरियंस होना चाहिए। अब बोलेंगे यहाँ तो एक्सपीरियंस मांग रहा है, तो दोस्तों बहुत सारी वैकेंसीज हैं, फटाफट मैं आपको सभी के बारे में बता दूंगा, ध्यान से देखते रहिए, समझते रहिए। आपको ग्रेजुएट 10+2+3 पैटर्न में आपके पास एमबीए हो। बात करें यहां पर सैलरी के बारे में, तो सैलरी दोस्तों यहां पर मिलती है 29,760 यानी कि 29,760 रुपए। एक्सपीरियंस को देखते हुए दोस्तों यहाँ पर सैलरी आपको अच्छी मिल जा रही है और इसके अलावा भी आपको ओवर टाइम यहाँ पर मिल सकता है, जो कि मैंने देखा है कि एयरलाइंस में कंपनी में आपको मिलता है अगर प्रोसेस में हो तो। यहाँ पर बात करें अगर एज की, तो दोस्तों जो अगली वैकेंसी है दोस्तों यानी कि वैकेंसी नंबर 2, ये है कस्टमर सर्विस एग्जीक्यूटिव की। और यहां पर बात करें अगर हम क्वालिफिकेशन की यानी कि एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया कह सकते हैं, आप होने चाहिए ग्रेजुएट 10+2+3 पैटर्न में। यहां पर एक्सपीरियंस नहीं मांगा गया है, लेकिन डेफिनेटली उन लोगों को प्रेफरेंस मिलेगा जिन लोगों के पास ऑलरेडी एक्सपीरियंस है। तो किस चीज का एक्सपीरियंस होना चाहिए? Preference will be given to the candidates having airline, GHA ground handling agencies, cargo airline ticketing experience और एयरलाइन डिप्लोमा और certified course like diploma in IATA, आपने कुछ ऐसा कर रखा है तो आपको यहां पर प्रेफरेंस मिलेगा। दोस्तों यहां एक बात कहना चाहूंगा, ये जो चीज है ना, आप जो देख पा रहे हैं आयटा कोर्स ये है, इसके बेसिस पे दोस्तों एयरलाइन में बहुत फ्रॉड होता है। लोग आपको इसे दिखाते हैं और उसके बाद आपको बोलते हैं कि आप कहीं से कोर्स कर लो और आपको जॉब मिल जाएगी। मैक्सिमम केसेस में दोस्तों ये फ्रॉड होता है। इन फ्रॉड से बचें, दलालों से बचें। एयरलाइन Airport में जॉब का प्रोसेस बिल्कुल फ्री होता है। थोड़ा सा और नीचे आए दोस्तों तो आप यहां पर देख पा रहे हैं कि should be proficient in use of PC, यानी कि आपको कंप्यूटर यूज करने आना चाहिए, आपकी इंग्लिश और हिंदी में कम्युनिकेशन अच्छी होनी चाहिए। बात करें सैलरी की दोस्तों, तो सैलरी आपको यहां पर अराउंड 25,000 मिलती है। एज की बात करें तो दोस्तों एज यहां पर जनरल कैंडिडेट 28, ओबीसी 31 और एससी एसटी कैंडिडेट 33 के एज तक अप्लाई कर सकते हैं।
इसके बाद दोस्तों आता है द मोस्ट अवेटेड और सबसे अच्छी वैकेंसी उन लोगों के लिए जो कि टेंथ पास हैं। दोस्तों यहाँ पर पहली जो वैकेंसी दिख रही है ये है utility agent cum ramp driver. यहाँ पर आपको मल्टीपर्पज यूज किया जाएगा और इसीलिए आपको यूटिलिटी एजेंट कहा गया है और इसके अलावा रैंप ड्राइवर भी दिया गया है। और इसीलिए दोस्तों यहाँ पर एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में कुछ एडिशन है। क्या है? क्वालिफिकेशन तो आपकी एसएससी या फिर टेंथ चल जाएगा, जैसा कि आप अभी यहाँ पर देख पा रहे हैं, लेकिन आपके पास हैवी मोटर व्हीकल लाइसेंस होना जरूरी है। आप देख पा रहे हैं यहाँ पर Airport में आप ऐसे ही ड्राइविंग नहीं कर सकते, आपके पास एचएमवी होना चाहिए। बात करें सैलरी की तो 21,270 आपको सैलरी मिलेगी। एज आपको यहां भी वही है, जनरल 28, ओबीसी 31 और एससी एसटी कैंडिडेट 33 के एज तक यहां पर एलिजिबल हैं, अप्लाई कर सकते हैं, अपीयर हो सकते हैं। जो अगली वैकेंसी दोस्तों इस वाले पार्ट में आती है ये है हैंडीमैन या फिर हैंडी वुमेन के लिए। क्वालिफिकेशन दोस्तों यहां पर आप देख पा रहे हैं ये है आपको टेंथ स्टैंडर्ड पास या फिर एसएससी। इस वाली वैकेंसी में आपको इंग्लिश न भी आए तो काम चल जाएगा, आप समझ सकें, बस काम चल जाना है और लोकल लैंग्वेज आपको समझ में आनी चाहिए। सैलरी आपको मिलेगी यहां पर अराउंड नाइनटीन थाउजेंड, अट्ठारह हजार आठ सौ चालीस रुपए। और यहां भी दोस्तों बात करें एज की तो एज आपको क्या है, जनरल 28, ओबीसी 31 और एससी एसटी कैंडिडेट 33 के एज तक यहां पर एलिजिबल हैं, अप्लाई कर सकते हैं। तो अब बात आती है दोस्तों कि आखिर अप्लाई कैसे करना है। तो दोस्तों अप्लाई करने के लिए मैं तीन बातें जानने की हैं। पहली बात, ये जो वैकेंसी है AI ASL की, इसमें हमेशा पांच सौ रुपए का डिमांड ड्राफ्ट लगता है, जो कि होगा in favour of AI airport services limited और payable at Mumbai. Demand draft आपका बनता है बैंक में, बैंक में जाकर ये डिटेल दिखाएंगे। मैं थोड़ा सा जूम आउट कर रहा हूं, वैसे इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में भी डाल दूंगा, आप वहां से चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों डिमांड ड्राफ्ट बनाने के बाद कुछ डॉक्यूमेंट्स आपको लेकर जाने हैं। दोस्तों ये है जनरल टर्म्स एंड कंडीशंस, आप इसको पढ़ लीजिएगा, इतना लंबा काफी हो जाएगा। इतनी सारी वैकेंसीज में से अगर आपको लगता है कि आप किसी भी वैकेंसी के लिए एलिजिबल हैं, अपीयर होना है, तो दोस्तों आपको तीन स्टेप फॉलो करना होता है। जैसा मैंने बताया, सबसे पहले डिमांड ड्राफ्ट बना लीजिए 500 का। ये डिमांड ड्राफ्ट एक्स सर्विसमैन और एससी एसटी कैंडिडेट के लिए नहीं लगता है। पॉइंट नंबर टू, ये जो फॉर्म देख रहे हैं इसका लिंक मैं डाल दूंगा वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, आप वहां से क्लिक कर कर आप इसे डाउनलोड कर कर प्रिंट कर कर आप इसे फिलअप कर दीजिएगा। और उसके बाद आप जिस भी वैकेंसी के लिए एलिजिबल हैं उसके अकॉर्डिंग जो भी आपके डॉक्यूमेंट्स हैं उनको रेडी कीजिए। मैं फटाफट आपको दिखा देता हूं कि इस फॉर्म को कैसे फिलअप करना है। दोस्तों आप यहां पर देख पा रहे हैं AI airport सर्विसेज लिमिटेड। थोड़ा सा यहां पर नीचे आएंगे दोस्तों तो ये आप देख पा रहे हैं, ये जो पहला वाला पार्ट है ना, ये, ये पार्ट केवल ऑफिशियल यूज के लिए है, आपको इसको फिलअप नहीं करना है। ये जो पार्ट है यहां से आपका काम चालू होता है। ये आपको एड्रेस दिया हुआ है, इस जगह पे आपको अपना रिसेंट कलरफुल फोटो लगा देना है प्रिंट करके। यहां पर पोस्ट अप्लाइड फॉर, आप कौन सी पोजीशन के लिए अप्लाई कर रहे हैं, customer service executive, junior customer service executive, handyman, handy woman, driver, utility agent, किसके लिए कर रहे हैं आपको वहां पर लिख देना है। यहां पर पूछा गया है कि क्या आप एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज के थ्रू यहां पे आ रहे हैं, यस नो कर दीजिए। और एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज के थ्रू आ रहे हैं तो दोस्तों आपको यहाँ पे क्या करना है, रजिस्ट्रेशन नंबर आपको डाल देना है, यस नो यहाँ पे कर दीजिए। इसके बाद आप यहाँ पर देख पा रहे हैं फुल नेम, अपना यहाँ पर फुल नेम डाल दीजिए, first name, middle name, surname. जैसे कि मेरा नाम क्या है, अभय, मिडिल क्या है कुमार और सरनेम क्या है पांडे, तो अभय कुमार पांडे यहाँ पर आ गया। यहाँ पर अपने फादर यानी पिताजी का नाम लिख लीजिए। एक बात ध्यान देने की है कि जो भी आप लिखेंगे ना वो आपके डॉक्यूमेंट के अकॉर्डिंग हो, अपने मन से कुछ ऐड नहीं करना है। डेट ऑफ बर्थ सबसे पहले आ जाएगा, डेट, मंथ और ईयर डाल दीजिए। Place and state of birth, कहाँ पे आपका जन्म हुआ था, कौन सा स्टेट है वो डाल दीजिए। एड्रेस फॉर करस्पॉन्डेंस यानी कि कम्युनिकेशन के लिए अपना एड्रेस डाल दीजिए, पिन डाल दीजिए, पूरा अपना यहाँ पर डाल दीजिए। नीचे आप आ जाएंगे पिन कोड और स्टेट के बारे में आ जाइए। जो आपका टेलीफोन नंबर है, मोबाइल नंबर है, वो डाल दीजिए सही से। ध्यान देने की बात है दोस्तों, ये मोबाइल नंबर भरने के बाद दोबारा से चेक कर लीजिएगा, कई बार गलती से हम लोग 9 नंबर या 11 नंबर लिख देते हैं। ईमेल आईडी साफ साफ लिखिएगा यहाँ पर ताकि दिखे। अब क्या है, मेल है फीमेल, वो आप बता दीजिए यहाँ पर। मैरिड है, अनमैरिड है, डाइवोर्स है, विडो है, या फिर जो कुछ भी है आप वहां पर कर दीजिए। नेशनलिटी आपकी क्या है, इंडियन, जाहिर सी बात है, डाल दीजिए। रिलीजन क्या है वो डाल दीजिए। मदर टंग क्या है, हिंदी है, हिंदी है, हिंदी है, तमिल है, बंगाली है, जो भी आप वहां पर डाल दीजिए। पैन नंबर आप डाल दीजिए, आधार नंबर आप यहाँ पर डाल दीजिए। उसके बाद आपको, उसके बाद आप बता दीजिए कि आप एस सी एस टी आपका कार्ड दीजिए और उसके अकॉर्डिंग आपको यहाँ पर कंसेशन मिलेगा, लेकिन उसके लिए आपको सर्टिफिकेट दिखाना पड़ेगा। इसके बाद दोस्तों पूरे डिटेल को सही तरीके से फिलअप कीजिए। आप एक्स सर्विसमैन हैं कि नहीं हैं, आप देख पा रहे हैं, यस नो कर दीजिए। अगर आप एक्स सर्विसमैन हैं तो यहाँ पर आपको पाँच सौ रुपये का डिमांड ड्राफ्ट नहीं लगेगा। क्या आप किसी पुलिस सर्विसेज से हैं, यस नो आप वो डाल दीजिए। क्या आप किसी गवर्नमेंट वाले पार्ट में काम कर रहे हैं, semi government public sector undertaking, yes no कर दीजिए। इसके बाद दोस्तों पॉइंट नंबर 14 में जो आपकी क्वालिफिकेशन है उसका डिटेल आप यहाँ पर मेंशन कर दीजिए, बहुत ही सिंपल है। उसके बाद आप नीचे आइए, अब बात आती है कम्युनिकेशन की, यानी कि कम्युनिकेशन कैसे करना है। तो दोस्तों कम्युनिकेशन के रिगार्डिंग यहाँ पर बहुत सारे लैंग्वेज दिए हुए हैं, इंग्लिश है, हिंदी है, लोकल लैंग्वेज आपको लिख देना है, मदर टंग आपको वो बता देना है, अदर्स स्पेसिफाई, रीड यानी कि पढ़ सकते हैं, स्पीक बोल सकते हैं, राइट लिख सकते हैं और रिमार्क्स कुछ एडिशनल, जो भी जिसमें भी आप परफेक्ट हैं आप वहां पर टिक मारते जाइए। और अगर आपके पास कोई सर्टिफिकेशन है लैंग्वेज का तो वो भी आप चाहें तो यहाँ पर अटैच कर सकते हैं। वर्क एक्सपीरियंस दोस्तों अगर आपके पास है तो आप यहाँ पर उस वर्क एक्सपीरियंस को सही तरीके से शो कर दीजिए। फाइनली आपको नीचे आना है, जैसा मैंने बताया आपको ड्राइवर्स के लिए और एक और वैकेंसी है उसके लिए आपके पास एच एम बी यानी कि हैवी मोटर व्हीकल लाइसेंस का होना जरूरी है, उसका डिटेल आप यहाँ पे मेंशन कर दीजिए। पॉइंट नंबर 18 में आता है डिमांड ड्राफ्ट। जो आप डिमांड ड्राफ्ट बना रहे हैं दोस्तों उसका डिटेल आप यहाँ पर मेंशन कर दीजिए, कौन से बैंक से बना रहे हैं, एड्रेस क्या है, किस डेट को इश्यू हुआ था, डिमांड ड्राफ्ट का नंबर क्या है, अमाउंट आपको पांच सौ रुपए। एक बात ध्यान दीजिएगा, डिमांड ड्राफ्ट के पीछे अपना नाम और मोबाइल नंबर जरूर लिख दीजिएगा। कई बार होता है कि हम फॉर्म फिलअप करते हैं ना तो फिर वो वहां से वो निकल जाता है, तो एटलीस्ट वेरिफिकेशन रहेगा कि हाँ ये जो डिमांड ड्राफ्ट है ये किस कैंडिडेट का है, वो चेक वहां से हो जाता है। इसके बाद अगर आपके कोई रिलेटिव AI ASL में काम कर रहे हैं आप उनका डिटेल यहाँ पर डाल दीजिए। और फाइनली आपको आना होता है डिक्लेरेशन वाले पार्ट में, आप यहाँ पर प्लेस, डेट और सिग्नेचर कर दीजिए। इसको पूरा करने के बाद दोस्तों अब बात आती है डॉक्यूमेंट्स की।
ये है वो डॉक्यूमेंट्स जो कि आपको अपनी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया और पोस्ट के अकॉर्डिंग रेडी करके ले जाना है। आप देख पा रहे हैं application fee, school leaving, tenth, twelfth, graduation, first year, second year, third year, fourth year, जो भी आपका है दोस्तों, आप इसके अकॉर्डिंग अपने सारे डिटेल्स को, डॉक्यूमेंट्स को आप रेडी कर लीजिए। नीचे आएंगे दोस्तों तो यहां पर दोस्तों आपको कास्ट सर्टिफिकेट का डिटेल्स आ जाता है। आप इसको प्रिंट करके फिलअप करके आप इसे रेडी कर सकते हैं।